Hi friends, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. So आज मैं इस साड़ी का यूज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये एक इक्कत प्रिंट में साड़ी है, आर्ट सिल्क इसका फैब्रिक है। ऑनलाइन ही मैंने परचेज़ की थी, एक दो बार पहनने के बाद अब मैं इसका रीयूज़ कर रही हूँ। ट्राई करूँगी कि पता ना चले कि ये साड़ी से बनी हुई ड्रेस है। तो जो साड़ी का फैब्रिक है वो सवा पाँच मीटर है। इस तरह का इसमें पल्लू है और बॉर्डर्स आपने देख लिए, दोनों तरफ एक बराबर के बॉर्डर हैं। और जो फैब्रिक है वो आर्ट सिल्क में है, मतलब जैसे कॉटन सिल्क टाइप में होता है ना, उस तरह का ये फैब्रिक है। तो प्रिंट इसका बहुत ही प्यारा लग रहा था मुझे, इसलिए मैंने ये परचेज़ की थी। तो एक दो बार पहनने के बाद अब इसका मैं कुर्ती और दुपट्टा बनाऊंगी, कैजुअल सी ड्रेस बनाऊंगी जो मैं आज जो है डेली बेसिस पे पहन सकूं। सबसे पहले हम साड़ी से दुपट्टा निकालेंगे। दुपट्टे तो मैंने आपके साथ बहुत सारे शेयर किए हुए हैं साड़ी से बने हुए, बट फिर भी बहुत सारी क्वेरीज आती रहती हैं मुझे दुपट्टों से रिलेटेड, इसलिए मैं आ, मतलब डिटेल में आपके साथ इसकी cutting बताऊंगी। सबसे पहले तो ये देखिए, अगर आपकी साड़ी में बॉर्डर या पल्लू नहीं है तो फिर आप क्या कर सकते हो कि जो स्टार्टिंग पोर्शन है ना साड़ी का, वहाँ से जितना भी आपको दुपट्टा रखना है ना, cutting कर लें इस तरह से और दोनों तरफ पीको करें, दुपट्टा आपका रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर उसमें पल्ला है और पल्ले को भी आप यूज़ करना चाहते हो दुपट्टे में, तो आपने क्या करना है ये देखिए, पल्ले की तरफ से मेज़रमेंट्स लेनी है कि कितनी आपने दुपट्टे की लेंथ रखनी है। उसके बाद हाफ पल्ले को आपने इस तरफ छोड़ देना है और हाफ पल्ला जो है कट करके दुपट्टे के दूसरे साइड में अटैच करना है। दुपट्टे के एंड्स पे दोनों साइड में एक जैसा डिज़ाइन होता है, तो वही हमें बनाना है। यहाँ पे ये देखिए, मैं लेंथ ले रही हूँ दुपट्टे की 2.15 इंचेस। तो यहाँ से हम जो है मेज़रमेंट लेना स्टार्ट करेंगे। ये हो गया वन मीटर थर्टी नाइन इंचेस मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया। अब नेक्स्ट फिर थर्टी नाइन इंचेस ले लेंगे, तो ये हो गया टू मीटर। उसके बाद फिफ्टीन इंचेस हमने और लेना है। तो ये प्रॉपर लेंथ होती है, जो नॉर्मल लेंथ होती है ना ये दुपट्टे की, तो सही रहती है ये। तो इतनी मैं यहाँ पे ले लूँगी और वन इंच मैं यहाँ पे मार्जिन ले लूँगी। जो भी हमने वहाँ से पीस कट करके इस तरफ अटैच करना है उसमें भी कपड़ा जाएगा हमारा, तो वन इंच वो मैंने एक्स्ट्रा ले लिया। अब यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन लगा के cutting करनी है, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल भी कान नहीं आनी चाहिए कपड़े में, अदरवाइज जो हम stitching करेंगे ना, मतलब जोड़ लगाएंगे, वो सही नहीं लगेगा। ये फैब्रिक बच गया कुर्ती के लिए। अब इस दुपट्टे को पहले बना लेते हैं। ये देखिए, यहाँ से अब हमने क्या करना है, ये जो पल्ला है ना इसका हाफ कर देंगे, बिल्कुल एक बराबर हमने यहाँ पे cutting करनी है। तो ये इसका हाफ हो गया। अब यहाँ से cutting करके हमने इसको दूसरे एंड पे जोड़ना है।
ये हो गया। अब ये देखिए जिस तरह का पैटर्न दूसरे एंड पे ना सेम वैसे ही हमने यहाँ पे भी क्रिएट करना है। ये देखिए ये जो बॉर्डर है ना ये अंदर की तरफ को है, दुपट्टे की तरफ को है, तो सेम वैसे ही हमने यहाँ पे भी अटैच करना है इस पीस को। बस ऐसे यहाँ पे हमने इसको अटैच कर देना है। दोनों एंड्स एक जैसे हो गए दुपट्टे के। और ये जो दोनों एंड्स है ना इस पे या तो आप हैंड स्टिच कर लें या फिर पीको भी करवा सकते हैं। stitching करने के लिए ये देखिए जो ये बॉर्डर है ना बिल्कुल इसके साथ साथ मैं सिलाई लगाऊंगी। आप अपने पैटर्न के अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलाई लगा लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल इस लाइन के साथ सिलाई लगा रही हूँ ताकि पता ना चले कि यहाँ पे जोड़ लगाया हुआ है। तो ये बहुत ही सफाई से जो है हमें stitching करनी होती है यहाँ पे। अब ये देखिए ये जो मार्जिन बच गया ना इसमें से धागे वगैरह निकलेंगे बाद में, तो इसलिए इसको मैं यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके इस तरह से इसके ऊपर सिलाई लगा दूंगी। मतलब फोल्ड करके हमने एंड तक इसको स्टिच कर लेना है इस तरह से। आप चाहें तो इंटरलॉक भी कर सकते हो, लेकिन इस तरह से अगर सिलाई लगाएंगे ना तो बैक से भी और फ्रंट से भी दुपट्टे की फिनिशिंग अच्छी आती है। बस इतना ही काम होता है एक साड़ी से दुपट्टा बनाने में। एक तरफ से पीस कट करके दूसरी तरफ अटैच करना होता है और जो दोनों दुपट्टे के एंड्स हैं उनके ऊपर आप या तो हैंड स्टिच कर लें या सिलाई लगा लें या फिर पीको करवा लें और टैसल्स वगैरह लगा लें तो दुपट्टा रेडी हो जाएगा। दुपट्टा मैं आपको बाद में दिखाती हूँ, अभी यहाँ पे कुर्ती कट कर रही हूँ। साड़ी से जब हम कुर्ती कट करते हैं ना तो हमें पैटर्न देखना ज़रूरी हो जाता है। ये देखिए ये साड़ी का जो पैटर्न है ना ये भी इसी तरह का है कि जो साड़ी की जो चौड़ाई है उसे हमें लंबाई बनाना पड़ेगा अपनी कुर्ती की। तो लंबाई में देखिए आप दोनों तरफ बॉर्डर हैं, तो अगर हम बॉर्डर लेते हैं नेक की साइड में तो कुर्ती की जो है ना लुक उतनी अच्छी आती नहीं है। तो इसलिए मैं एक तरफ से ये बॉर्डर कट कर रही हूँ। और बॉर्डर में cutting करते वक्त भी आपने ध्यान रखना है, ये देखिए हाफ इंच का मार्जिन ज़रूर छोड़ना है ताकि ये बॉर्डर हमारे काम आ सके। अगर हम पूरा पूरा बॉर्डर कट करेंगे तो उसको कहीं भी हम यूज़ नहीं कर सकते। अब देखेंगे यहाँ पे कुर्ती की लेंथ, तो कुर्ती की जो लेंथ है ना टोटल वो 44 इंचज़ है। तो ये देखिए यहाँ पे पड़ रही है कम, 9 इंच लेंथ कम पड़ रही है। तो मैं यहाँ पे जोड़ लगाऊंगी, जो ग्रीन कलर का फैब्रिक है उससे यहाँ पे हम जोड़ लगा लेंगे। जॉइंट लगाने के लिए भी मैंने एक फैब्रिक कट कर लिया है। तो ये मैंने 9 इंच लेंथ ले ली है। 9 इंच लेंथ मैंने मार्जिन वगैरह सब कुछ मिला के रख लिया है इसमें। इस तरह से लेंथ हमारी जो है पूरी हो जाएगी। अब इस तरफ से ये जो है ना फैब्रिक जुड़ा हुआ है आपस में, तो इसको मैं कट कर लूँगी। जो विड्थ है ना इस फैब्रिक की वो हमने वेस्ट के अकॉर्डिंग लेनी होती है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकाल के उसमें 3 इंच ऐड कर लेते हैं, तो इतनी चौड़ाई रखते हैं हम अपने पल्ले की। यहाँ पे मैं ए शेप की कुर्ती बना रही हूँ तो मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा है।
दोनों पल्लों में हमने ये पीसेस अटैच कर लेने हैं। तो इन दोनों का ना मैंने ये सेंटर निकाल लिया है। सेंटर से मिलाते हुए हमने इस पर stitching करना स्टार्ट करना है। अब राइट साइड से भी एक सिलाई इसके ऊपर लगा देंगे ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। ये जॉइंट्स मैंने लगा लिए हैं दोनों पल्लों में। अब हम इसकी ड्राफ्टिंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जितना भी आपका शोल्डर है तो वो मार्क कर लें। यहाँ पे शोल्डर है फोर्टीन इंचेस, उसका हाफ होता है सेवन। सेवन इंचेस मैंने मार्क कर लिया। और आर्म होल जो है हम हाफ इंच बढ़ा के रख लेते हैं। तो यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंचेस पे मैंने आर्म होल की शेप देने के लिए यहाँ मार्किंग कर ली। कमर की मार्किंग होगी फोर्टीन एंड हाफ इंचेस पे और हिप की मार्किंग होगी twenty one and half inches पे। यहाँ पे बस्ट का फोर्थ पार्ट करेंगे और हाफ इंच कम करके मार्क कर लेंगे। कमर का भी चौथा हिस्सा निकालना है और हाफ इंच ऐड कर लेना है इसमें मार्जिन के लिए। और यहाँ हिप का भी फोर्थ पार्ट निकाल के हाफ इंच ऐड कर लेंगे मार्जिन के लिए। बैक आर्म होल की शेप दे दी इस तरह से। उसके बाद ये जो हमने मार्किंग की है ना पहले, ये तो हो गई हमारी सिलाई के लिए। उसके बाद वन इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पे एक मार्किंग और कर लेंगे इसके बराबर में। और इस मार्किंग से अब नीचे पल्ले तक ये स्ट्रेट लाइन लगा देंगे इस तरह से। नेक की विड्थ है थ्री इंचेस और यहाँ पे शोल्डर्स डाउन करने होते हैं तो हाफ इंच के शोल्डर्स डाउन करके इसको इस तरह से मिला दिया। फ्रंट आर्म होल की शेप भी दे देंगे, पौना इंच के आसपास ये शेप देनी होती है ताकि जो स्लीव्स के पास ना झोल ना पड़े। बस अब इसकी cutting कर लेंगे इस तरह से। बैक आर्म होल जो है ना उसी के ऊपर अभी हमने cutting करनी है। और ये जो हमने मार्जिन वाला मार्किंग किया है ना उसके ऊपर ये मैंने cutting कर ली लास्ट तक। फिटिंग के ऊपर यहाँ कट्स लगा देंगे ताकि जो पल्ले हैं ना बराबर से स्टिच हो जाएं। अब यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की शेप जो दी हुई है उसकी भी cutting कर लेंगे। तो ऊपर वाले दो पल्ले जो है ना ये उठा के हमने इनकी cutting करनी है। बैक वाले पल्ले को या तो आप साइड निकाल दें या फिर उसको बीच में ना लें। लाइनिंग की cutting करने के लिए मैंने लाइनिंग को इस तरह से बिछा लिया है और इसके ऊपर मैंने फोल्ड करके पल्ले को रखा और cutting कर ली। एक एक करके दोनों पल्लों को हम इस तरह से कट कर लेंगे।
लाइनिंग थोड़ी सी बढ़ा के कट करनी है, अगर बढ़ जाएगी तो बाद में इसको हम कट कर लेंगे। बैक नेक कट करने के लिए ये देखिए लाइनिंग और पल्ले दोनों को मैंने इस तरह से बराबर रखा और यहाँ पे हम जो है ना नेक की शेप देंगे और cutting कर लेंगे। विड्थ नेक की रख रही हूँ मैं थ्री इंचेस, लेंथ आपके अकॉर्डिंग जितनी भी आपको चाहिए रख लें। मैं यहाँ पे एट इंचेस रख रही हूँ। इस तरह से बॉक्स बना के जो भी शेप आपने देनी है नेक को वो दे दें। मैं राउंड शेप दे रही हूँ यहाँ पे और अब इसकी cutting कर लेंगे। ये जो है ना राइट साइड मैंने ऊपर की तरफ को रखी, इसके ऊपर रखेंगे लाइनिंग। अब इसके ऊपर इस तरह से stitching कर लेंगे हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के, और जब इसको पलटेंगे तो ये नेक लाइन रेडी होगी हमारी। इसको छोटे छोटे कट्स लगा के मैंने टर्न कर लिया है। अब ये नेक लाइन रेडी होगी। इसके ऊपर चाहें तो सिलाई लगा सकते हैं, ऐसे भी छोड़ देंगे तो भी अच्छा लगेगा। फ्रंट की नेक लाइन बनाने के लिए यहाँ पे मैंने बॉर्डर लिया है फोर्टी थ्री इंचज़, मतलब कमर तक की ये नेक लाइन मैं बनाने वाली हूँ, तो उसके लिए फोर्टी थ्री इंचज़ लेंथ का बॉर्डर चाहिए और विड्थ तो जितनी भी आपकी बॉर्डर की है वो चल जाएगी। अब यहाँ पे हाफ इंच दोनों तरफ को फोल्ड करने के लिए मैंने मतलब आयरन कर लिया है, फोल्ड कर लिया है। उसके ऊपर मैंने ये पेस्टिंग पेपर इसमें पेस्ट कर देना है इस तरह से और इसको कर दूँगी इस तरह से फोल्ड। अब ये मैंने इतना काम कर लिया है, पेस्टिंग पेपर भी मैंने पेस्ट कर लिया, फोल्ड भी कर लिया अच्छे से इस बॉर्डर को। अब देखिए नेक लाइन बनाने के लिए ना इस तरह से बॉर्डर को रखेंगे और ये जैसे भी आपको शेप देनी है ना, ऐसे शेप देनी है तो आप ऐसे रख के आयरन कर दें अच्छे से और फिर स्टिच कर दें अपनी नेक लाइन पे। मैं अपनी नेक लाइन को ये शेप नहीं दूंगी, मैंने बहुत सारी नेक लाइन इस तरह की बनाई हुई हैं। ये देखिए ये कॉर्नर ऊपर की तरफ को उठा के इस तरह से ये शेप जो है मैं अटैच करूंगी अपनी नेक लाइन पे। इसको अच्छे से कॉर्नर को बिठा के यहाँ पे आयरन कर लूँगी। आप देख सकते हो ये बॉर्डर्स कितने अच्छे से आपस में मिल गए हैं ये। तो अगर आप बिगिनर्स हैं तो इस तरह की नेक लाइन बनाना चाहते हैं तो कॉर्नर सही से बनते नहीं हैं, तो इस तरह से आप फिक्स कर सकते हैं और उसके बाद फिर इसको स्टिच कर लें अपनी नेक लाइन पे। ये देखिए मैंने अच्छे से आयरन कर लिया इसको, आप चाहें तो ग्लू के साथ पेस्ट कर लें। ये इतना काम करने के बाद ये जो क्रीज़ बनी है ना अंदर की तरफ, यहाँ पे मैं stitching करूँगी ताकि ये इनविजिबल हो जाए। ये जो कॉर्नर है ना ये बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग से आएंगे। ये देखिए ये जो क्रीज़ थी ना इसके ऊपर मैंने stitching कर ली।
यहाँ बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि कॉर्नर बनाया हुआ है इस तरह से। अब दूसरा जो साइड है उसकी क्रीज पे भी stitching कर ली। अब जो बैक साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना, ये कट कर लेंगे। इस पैटर्न को कुर्ती के ऊपर अटैच करना है तो उसके लिए कुर्ती की जो राइट साइड है वो ऊपर की तरफ को रखी है और इस पैटर्न को ऐसे रखेंगे, सेंटर से सेंटर मिला के पैटर्न में भी सेंटर निकाल लेंगे और कुर्ती में भी मैंने क्रीज बना ली है, इसका भी सेंटर निकाल दिया है। बस इस तरह से इसको आपस में स्टिच कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पे ग्लू वगैरह लगा के भी ना इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो अभी आपको मैं दिखा देती हूँ, ये ग्लू गन है, ये ऑनलाइन ही मैंने परचेज़ किया है, टू एंड फिफ्टी रुपीज़ में ये मैंने परचेज़ की थी। आपके इसके बारे में भी कमेंट्स आ रहे थे कि कौन सा ग्लू यूज़ करना चाहिए, तो फैब्रिक ग्लू भी आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा सा ना स्टेन का प्रॉब्लम है, स्टेन छोड़ता है वो, थोड़ा सा ना शाइनी डॉट लग जाता है जहाँ पे भी आप उस ग्लू को लगाते हो, तो उसमें वो थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अदरवाइज़ वो भी अच्छा है, लेकिन ये मुझे बेस्ट लगा क्योंकि इसमें स्टेन का कोई प्रॉब्लम नहीं है और अब खुद से ये छूटेगा नहीं है। और अगर आप छुड़ाना चाहते हैं, मतलब कोई भी चीज़ निकालना चाहते हैं तो निकल भी जाती है ईज़िली। तो ये मेरे को ज़्यादा सही लगा। नेक मैंने पेस्ट कर लिया है बैक साइड से, ये देखिए इस तरह से है। और बस अब इस पर हमने सिलाई लगानी है तो ईज़िली सिलाई लग जाएगी। पहले सेंटर की सिलाई लगा लेंगे इस तरह से और फिर बाहर वाली सिलाई लगा देंगे। फ्रंट नेक लाइन कट करने के लिए भी ये देखिए फोल्ड किया पल्ले को, उसके ऊपर लाइनिंग को फोल्ड करके रखा इस तरह से, जैसे हमने बैक वाला नेक कट किया था ना, सेम वैसे ही कट कर लेंगे। यहाँ पे थ्री इंच ही रखनी है विड्थ और लेंथ यहाँ पे मैं ले रही हूँ सेवन इंचेस। वी नेक बना रही हूँ मैं बी शेप में, आप जैसी भी चाहें यहाँ पे शेप दे सकते हैं। ये देखिए अगर आपको राउंड शेप देनी है ना तो इस तरह से इस तरफ को भी थ्री इंच लेंगे और बॉक्स बना के शेप दे देंगे। जो भी शेप आपको चाहिए, आप यहाँ पे स्वीट हार्ट नेक बना सकते हो, बी शेप दे सकते हो, यू दे सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं वी दे रही हूँ।
नेक की stitching करने के लिए राइट साइड ये देखिए ऊपर की तरफ को रखिए, इसके ऊपर लाइनिंग रखेंगे और हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ पे stitching कर लेंगे। stitching करने के बाद ये देखिए ये कॉर्नर जो है ना यहाँ पे एक कट लगा के इसको मैं पलट लूँगी तो ये नेक लाइन भी रेडी हो गई। बैलून शेप में मैं स्लीव्स बनाऊंगी तो उसके लिए ये देखिए मैं दो पार्ट में ना यहाँ पे स्लीव्स को कट करूँगी। सबसे पहले जो पार्ट चाहिए हमें वो ऊपर वाला चाहिए जो शोल्डर के साथ अटैच होगा। तो यहाँ पे मुझे ये जो बॉर्डर है ना इतनी विड्थ में नहीं चाहिए, थोड़ा कम चाहिए, तो मैंने साइड से कट करके ना इसको निकाल दिया। स्लीव्स का फर्स्ट पार्ट कट करने के लिए ये मैंने फोर फोल्ड में फैब्रिक रख लिया है। नॉर्मल जैसे हम स्लीव्स कट करते हैं ना बस वैसे ही कट करनी है स्टार्टिंग में। तो इसकी लेंथ ले लेंगे यहाँ पे जितनी भी लेनी है, तो मैं एट इंचेस ले रही हूँ। सेवन इंच मुझे तैयार चाहिए ऊपर वाली स्लीव्स। ये स्लीव्स ना ऐसे बनेंगी, ये देखिए ये वाला पार्ट जो है इस तरफ आएगा और इस तरफ आर्म होल आ जाएगा और ये पार्ट यहाँ पे अटैच होगा। तो यहाँ पे ये देखिए मोरी है इसकी फाइव एंड हाफ इंचेस। तो जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना दूसरे वाला पार्ट, उसके यहाँ पे प्लीट्स डल जाएंगी इस तरह से। आप चाहें तो ज़्यादा प्लीट्स भी डाल सकते हैं, तो ज़्यादा फैब्रिक लेना पड़ेगा। अभी मैं आपको बस एक आइडिया सा देने के लिए इस पीस को यहाँ पे रख लेती हूँ। इस तरफ हम थ्री इंच पे मार्किंग कर लेंगे जो हम आर्म होल की शेप देने के लिए करते ही हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकाल के उसमें से हाफ इंच कम करके यहाँ पे मार्क कर लेंगे आर्म होल के लिए। स्लीव्स बॉटम है फाइव एंड हाफ इंचेस, यहाँ पे वन एंड हाफ इंच का मार्जिन रख के मैंने मार्किंग कर ली। दो मार्किंग यहाँ पे हमारी आएंगी, एक मार्जिन वाली और एक सिलाई वाली। नॉर्मल जैसे सिंपल स्लीव्स की cutting करते हैं ना, सेम वैसे ही करनी है यहाँ तक। उसके बाद यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की शेप देते हैं हम, तो वो भी दे देंगे।
अब ये जो पीस है ना, इसकी हमने यहाँ गैदर्स बना के इसके साथ स्टिच करनी है। तो गैदर्स यहाँ पे कम पड़ेंगे इससे, तो मैं ज़्यादा गैदर्स डालने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे ना जितना भी हमने यहाँ लिया है, सेवन इंच लिया है, तो सेवन का डबल ले लूँगी मैं यहाँ पे कपड़ा, चौदह इंच का कपड़ा। ये देखिए इस तरह से लेके मैं गैदर्स बना लूँगी दोनों तरफ। तो ये आगे देखते हैं हमने किस तरह से ये stitching करनी है पूरी। स्लीव्स के अपर पीसेस में मैंने लाइनिंग लगाई है, बॉटम वाले पीसेस में लाइनिंग नहीं लगाई है। तो ये जो है दो पीसेस हैं हमारे, इनकी विड्थ है फोर्टीन इंचेस और लेंथ है टेन इंचेस। तो जो टोटल स्लीव्स की लेंथ है वो सिक्सटीन इंचेस है। इन पीसेस के दोनों साइड में मैं गैदर्स बनाऊंगी। इस तरफ कुर्ती को मैंने स्टिच कर लिया यहाँ तक। अब नीचे घेर जो है इसका, इसको मैंने फोल्ड कर लिया लाइनिंग को, और नीचे वाला जो घेर है ना, इसमें मैंने लाइनिंग अटैच करके फोल्ड कर लिया है। क्योंकि ये फैब्रिक थोड़ा लाइट वेट है तो इसको थोड़ा सा हैवी बनाने के लिए मैंने नीचे इसमें लाइनिंग अटैच कर दी है फोल्ड करने के लिए। बैक वाले पल्ले में भी सेम वैसे ही किया है। और ये देखिए अब साइड में ना मैं ग्लू के साथ इसको पेस्ट कर दूंगी। इसके दो बेनिफिट्स हैं, एक तो ये जो लाइनिंग और मेन फैब्रिक है आपस में स्टिच अटैच हो गया, और दूसरा ये कि जो धागे वगैरह निकलते हैं ना फैब्रिक के, वो नहीं निकलते हैं। तो अगर आपके पास इंटरलॉक वाली मशीन नहीं है ना, तो फिर आप ये वाला ट्रिक यूज़ कर सकते हो। ये चारों तरफ से मैंने इस तरह से पेस्ट कर लिया है। जो फ्रंट वाला पार्ट है उसको भी सेम ऐसे ही पेस्ट कर दिया है। ये मैं स्लीव्स में गैदर्स बना रही हूँ, एक साइड इस तरह से बना के दूसरी साइड भी सेम ऐसे ही बना लेंगे। स्लीव्स के दोनों पार्ट्स को राइट साइड से मिला के रखना है इस तरह से। अब स्लीव्स के बराबर एडजस्ट करके ना इस तरह से इनको आपस में स्टिच कर दिया दोनों पार्ट्स को।
स्लीव्स की जितनी भी बॉटम रखनी है ना उतना हम एडजस्ट कर लेंगे इन गैदर्स को। और ये यहाँ पे मैंने बॉर्डर किया है। इन स्लीव्स के साथ अब बॉर्डर अटैच करना है, तो बॉर्डर की जो राइट साइड है वो ऊपर की तरफ को रखी है और जो स्लीव्स हैं उनकी भी राइट साइड ऊपर की तरफ को रखी है। बस इस बॉर्डर को मैं इस तरह से स्टिच कर लूँगी। बॉर्डर स्टिच करने के बाद इसको इस तरह से पलट के फोल्ड करके एक सिलाई इसके ऊपर और लगा लेंगे। दोनों स्लीव्स मैंने इसी तरह से स्टिच कर ली हैं। अब शोल्डर लाइन से दोनों पार्ट्स को आपस में स्टिच कर लिया। अब इसमें स्लीव्स अटैच करनी है, तो ये देखिए फ्रंट साइड ली स्लीव्स की और कुर्ती की भी फ्रंट साइड लेनी है। इस तरह से इनको अटैच करना है। ऐसे रख के पहले देख लें, उसके बाद फिर आप स्लीव्स अटैच कर लें। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से ना फ्रंट साइड मिलाते हुए हमने स्लीव्स को अटैच करना होता है। तो ये स्लीव्स मैंने अटैच कर ली हैं। फिटिंग की सिलाई भी लगा लेंगे। ये जो फिटिंग की हमने मार्किंग की हुई है ना, इसके ऊपर ये सिलाई लगा देंगे स्लीव्स के साथ साथ। उसके बाद स्लीव्स जो हैं वो भी फोल्ड कर ली हैं अच्छे से। सिंपल कुर्ती की जैसे स्लीव्स हम फोल्ड करते हैं ना, सेम वैसे ही किए हैं। हल्की सी इसमें ए शेप थी बस। इसके साथ है ये ट्राउज़र, तो ये मेरा एक पुराना ट्राउज़र है। इसकी cutting और stitching का वीडियो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। दुपट्टा इस तरह का बना है ये। फोर ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ की ये साड़ी मैंने परचेज़ की थी, दो तीन बार पहन भी ली। उसके बाद अब ये कुर्ता सेट रेडी हो गया है। इस पे जो मैंने इन्वेस्टमेंट की है वो लाइनिंग के लिए ही है और जो ट्राउज़र है वो मैंने पुराना यूज़ किया है। तो इस तरह से आप भी अपनी साड़ी का यूज़ कर सकते हो। दुपट्टा बनाने के बाद थ्री मीटर फैब्रिक इसमें बच गया था। इससे मैं अनारकली टाइप में भी कोई कुर्ती बना सकती थी, लेकिन मुझे डेली बेसिस के लिए कोई कुर्ता सेट चाहिए था, इसलिए मैंने इस तरह की कुर्ती बनाई है ताकि साड़ी का जो है ना अच्छे से मैं रीयूज़ कर पाऊँ। साड़ीज़ का रीयूज़ करते वक्त मैं ट्राई करती हूँ कि इस तरह का रीयूज़ हो कि उसका हम यूज़ कर पाएँ। ऐसे ही जैसे पहले साड़ियाँ पड़ी हुई थी वैसे ही ड्रेसेस पड़ी रहें तो उसका कोई मतलब नहीं है। और जो भी ड्रेसेस मैं बनाती हूँ उनको मैं पहनती हूँ। आपके बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि आप इन ड्रेसेस का क्या करते हो, इतनी सारी ड्रेसेस हैं आपके पास, तो इन सभी ड्रेसेस को मैं पहनती हूँ। तो ये एक्सपेरिमेंट कैसा रहा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.